सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज सुबह सात बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आपको बता दें आज सुबह आप सबको दो खुशखबरियां देखने को मिलेंगी। आइए बारी बारी से उन चीज़ों को जानते हैं। सबसे पहले तो आपको बता दें कि भानुमति बहन हैं और ये उत्तर प्रदेश के मऊ जनपद से आती हैं, जिन्होंने अवगत क्या कराया है कि एक तो मैसेज ये पहले लिखा है, प्रणाम भाई पटेल जी, कल दिनांक 14 नवंबर को मेरे यहाँ सभी बहनों को मानदेय मिल गया। दीपावली पर्व पर नहीं मिला मगर छठ पूजा करने के लिए सहारा हो गया। सभी बहनों को एवं भानुमति सिंह की तरफ से लाखों लाख बधाई। और मेरे भाई की आप ही हैं कि हम लोगों का दर्द समझते हैं। भाई मेरा पैसा 9 नवंबर को 1500 और 14 नवंबर को 4500 आया है। लेकिन देखो ये उनके वहां पर आया है, लेकिन बहुत सी अभी भी बहनें हैं जिनको मैं कहना चाहूंगा उनके वहां पैसा नहीं पहुंचा। अभी इस वीडियो में हम एक दो बहनों को दिखा भी देंगे और बाकी कई बहनों को मैंने कल भी दिखाया है। वहीं अच्छी बात उन्होंने जो बताई है वो ये है कि एक मैसेज उन्होंने फॉरवर्ड करके भेजा है कि मिनी केंद्रों के लिए अच्छी खबर है, भारत सरकार ने 400 से ऊपर की जनसंख्या वाले सभी मिनी केंद्रों को सामान्य केंद्र में परिवर्तित कर दिया है। सामान्य के बराबर मानदेय भी मिलेगा, जिसका आदेश 15 नवंबर तक सबको मिल जाएगा। तो इनके हिसाब से कहना यह है इस मैसेज में जो बताया गया है कि 15 नवंबर को आदेश मिल जाएगा। भारत सरकार ने 400 से ऊपर जनसंख्या वाले जो भी मिनी केंद्र हैं उनको सामान्य कर दिया है। अब ये ऑटोमेटिक अपने आप तो हो नहीं जाएगा। और रही बात इन चीजों को बदलने की, तो मैं ऐसा समझता हूं कि मिनी से मेन में बदलने के लिए इस तरह के मानकों को लेकर के आदेश तो बहुत आए हैं, केंद्र से भी आए हैं, राज्यों ने भी अपने अलग-अलग निकाले हैं और बदलने के लिए भी निदेशालय से निदेशक स्तर से भी लेटर निकाले गए कि मिनी को मेन में बदला जाए और वो मानक भी दर्शाए गए। लेकिन वो काम जिलों के आधार पर धीरे-धीरे करके ही तो हो पाएगा। तो जिले के जब तक जिम्मेदार इन चीजों को आगे नहीं बढ़ाते तब तक मुझे ऐसा लगता है कि मिनी से मेन बनने में ऐसे ही ये थोड़ा टाइम के आधार पर चीजें आगे ऐसे ही बढ़ती रहेंगी। और आप लोग इस बारे में अगर कुछ कहना चाहते हो, अपने विचार रखते हो तो कमेंट में बता सकते हैं। बाकी मुझे जो प्रतीत हुआ वो मैंने आपको अवगत कराया। बाकी अच्छी बात है अगर भारत सरकार से कोई सख्त आदेश फिर आ जाए मिनी को मेन में करने के लिए तो उससे अच्छी बात और क्या होगी। लेकिन उन आदेशों के बाद राज्य सरकारें और राज्यों में जो जिलों के अधिकारी हैं, उच्चाधिकारी, जिनके स्तर से ये सब काम होने हैं, जैसे जनसंख्या देखी जाए कि कौन से मिनी केंद्र की कितनी हो गई है, तो ये सब चीजें जो है अधिकारियों के स्तर से ही ऊपर तक रिपोर्ट बन करके जाएंगी और फिर चीजें जो है बदलाव होगा। तो वो प्रक्रिया जब तक वो जिम्मेदार नहीं करेंगे तब तक मैं समझता हूं कि वहां पर दिक्कतें तो आएंगी और मिनी से मेन होने में देरी भी लगेगी। ममता सिंह बहन है, बांदा जनपद से आती हैं और उन्होंने देखो अपने वहां से समस्या भेजी। जैसा कि मैंने कहा कि अभी भी बहुत सी बहनें हैं जिनके वहां पर मानदेय नहीं पहुंचा, उनमें से एक हमारी ये बहन है, इनके वहां पर भी मानदेय नहीं पहुंचा है।
और दिवाली तो ऐसे ही बिना मानदेय के इनके निकल गई। ममता सिंह बहन बांदा जनपद से आती हैं। अंजू बहन है कासगंज से, जिन्होंने एक दुखद समाचार भेजा है। ये बहन हमारी एक कासगंज से हैं जिनका देहांत हो गया है कल शाम चार बजे। तो बहन की आत्मा की शांति के लिए कमेंट बॉक्स में ओम शांति जरूर लिखना। साथ ही साथ आगे ले चलते हैं, कुछ और बातें आपको बताते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, निदेशालय से एक और लेटर आया है और ये लेटर है देहरादून से। 9 नवंबर को जारी किया गया एक आदेश है और यहां पर आंगनबाड़ी बहन को सुपरवाइजर बनाया गया। और यहां पर अगर आप वेतनमान की बात करें तो उनतीस हजार दो सौ रुपए से लेकर बानवे हजार तीन सौ रुपया लेवल फाइव यहां पर दर्शाया गया है। ये चीजें यहां पर देखने को मिल रही हैं। कितनी खुशी होगी जब आंगनबाड़ी बहन सुपरवाइजर बनती होंगी और उनको पांच हजार के बदले इतना पैसा वहां पर देखने को मिलता होगा। इससे ज्यादा खुशी का दिन उनके परिवार के लिए कोई नहीं होगा। लेकिन यहां पर आप अगर देखें, यूपी की अगर हम बात करें तो यहां पर आगे का कुछ पता ही नहीं चला है और मानो जैसे प्रक्रिया सिमट के रह गई हो। कई जगह नियुक्ति पत्र भी बांटे गए, फिर चीजों को लगता है जैसे ठंडे बस्ते में डाल दिया गया। लेकिन कहना चाहेंगे इन सब चीजों में कि पदों को लेकर के जरूर नियमों का उल्लंघन जैसा दिखा। आप, आप सीधी भर्तियों को देख लो, 2022 वाले में कितने पद निकाले गए और वहीं पर 17 वाली प्रक्रिया में कितने कम पद थे। दोबारा भी प्रमोशन के लिए कोई पद अन्य निकाले ही नहीं गए। तो कुल मिलाकर के 50% पदों पर बहनों को नियुक्तियां मिलनी थी, प्रमोशन होना था, वो तो यूपी में हुआ नहीं। खैर, हम यहां पर देहरादून की अगर हम बात करें तो इस वाले लेटर में क्या कहा गया जरा सुनिएगा और क्या-क्या नियम जो है यहां पर दर्शाए गए हैं, शर्तों के आधार पर ये जो है चीजें वहां पर देखने को मिलेंगी। निदेशालय महिला सशक्तिकरण बाल विकास विभाग उत्तराखंड देहरादून के आदेश संख्या छब्बीस तिरपन, जो कि 22 अक्टूबर का लेटर है, 2023 में ही 22 अक्टूबर का, जिसके क्रम में तालिका के कॉलम संख्या 2 में अंकित जो आंगनबाड़ी कार्यकर्ती हैं उनको कॉलम संख्या 6 में अंकित बाल विकास परियोजना कार्यालय में सुपरवाइजर के पद पर, जो कि रिक्त पद है, उस पर वेतनमान उनतीस हजार दो सौ रुपए से लेकर बानवे हजार तीन सौ रुपया लेवल फाइव में एतद द्वारा अग्रलिखित तथ्यों एवं शर्तों के अधीन नियुक्त किया जाता है। तो एक ये बहन है जो कि गुरुदेव कौर हैं, बहन आंगनबाड़ी कार्यकर्ता हैं गुरुदेव कौर। इनके जो फादर हों या हस्बैंड, हस्बैंड ही होंगे विक्रम सिंह जी, और बहन का डेट ऑफ बर्थ सात बारह उन्नीस सौ सतहत्तर है। और जैसा कि आप देखिएगा ये इनको पिथौरागढ़ में आ, मिली है तैनाती, प्लेसमेंट आप देख लीजिएगा इनका। जो है यहाँ पर मुनाकोट शायद ऐसे लिखा हुआ है या मोनाकोट, जो भी वहाँ पर उच्चारण स्वरूप आप समझते हो। तो ये आंगनबाड़ी बहन सुपरवाइजर बनी है और इनको लेकर के देखो यहाँ पर क्या बातें कही गई, शर्तें क्या कही गई कि यह नियुक्ति माननीय उच्च न्यायालय उत्तराखंड नैनीताल में दायर रिट याचिका संख्या पाँच सौ अट्ठावन दो हज़ार इक्कीस में पारित निर्णय के अधीन रहेगी।
तो कुल मिलाकर के ये जो डिसीजन लिया गया है इन बहन को सुपरवाइजर बनाने का, तो ये मामला कोर्ट के आधार पर दिया गया, यानी कोर्ट में उन्होंने याचिका अपनी डाली थी जिस पर सुनवाई हुई और उसी आधार पर इनको नियुक्ति के लिए विभाग अब नियुक्ति दे रहा है। आगे क्या लिखा गया, आगे आते हैं। चयनित अभ्यर्थी आवेदन पत्र के साथ संलग्न अपने समस्त मूल अभिलेखों सहित 10 दिन के अंदर संबंधित कार्यालय में योगदान करेंगी। समयांतर्गत योगदान न करने पर नियुक्ति आदेश स्वतः निरस्त जो है समझा जाएगा। यह नियुक्ति पूर्णतया अस्थायी है तथा उत्तराखंड शासन महिला सशक्तिकरण एवं बाल विकास अनुभाग एक की अधिसूचना दिनांक बत्तीस तैंतीस दिनांक सत्रह नवंबर 2021 के अधीन रहेगी। इनको वेतन के अतिरिक्त शासन द्वारा समय समय पर स्वीकृत महंगाई भत्ते और अन्य भत्ते भी अनुमन्य होंगे। नियुक्त कार्मिक दिनांक एक दस दो हज़ार पाँच से लागू अंशदायी पेंशन योजना से आच्छादित होंगे। प्रथम नियुक्ति होने के कारण इन्हें कार्यभार ग्रहण करने हेतु उपस्थित होते होने के लिए किसी भी प्रकार का कोई यात्रा भत्ता दे नहीं होगा। अभ्यर्थी की सेवा राज्य स्तरीय है। भविष्य में संबंधित संवर्ग में प्रदेश के किसी भी जनपद में तैनाती की जा सकती है। नियुक्त कर्मी की परिवीक्षा अवधि दो वर्ष होगी। सेवाएं संतोषजनक न पाए जाने पर परिवीक्षीय अवधि को आगे बढ़ाया जा सकता है। इनकी ज्येष्ठ जो है ज्येष्ठता और कोटिक्रम सूची पृथक से जारी की जाएगी। यदि अभ्यर्थी के शैक्षणिक प्रमाण पत्र अन्य दस्तावेज में किसी प्रकार की कूटरचित पाई जाती है तो उनके शपथ पत्र के आधार पर सेवाएं समाप्त कर दी जाएंगी। योगदान के समय मूल अभिलेखों की जांच के समय निम्नांकित प्रमाण पत्र भी प्रस्तुत करने होंगे। समस्त चल एवं अचल संपत्ति का घोषणा पत्र भी लगाना होगा। दो राजपत्रित अधिकारियों द्वारा प्रदत्त चरित्र प्रमाण पत्र जो स्वयं के रिश्तेदार ना हो, साथ ही विवाह संबंधी घोषणा पत्र भी लगेगा। राजपत्रित अधिकारी के समक्ष हस्ताक्षरित राष्ट्र के प्रति निष्ठावान होने का घोषणा पत्र लगेगा। मुख्य चिकित्सा अधिकारी द्वारा प्रदत्त स्वास्थ्य प्रमाण पत्र लगेगा। सक्षम अधिकारी द्वारा निर्गत जाति प्रमाण पत्र लगेगा और समस्त शैक्षणिक योग्यता प्रमाण पत्र की सत्यापित प्रति मूल प्रमाण पत्रों सहित लगेगी। विदेश में रहने वाले रिश्तेदारों के संबंध में घोषणा पत्र लगेगा। प्रशांत आर्य निदेशक, जिनके स्तर से उत्तराखंड में एक लेटर जारी हुआ है एक आंगनबाड़ी कार्यकर्ता बहन गुरुदेव कौर जी के लिए, क्योंकि उन्होंने अपनी याचिका कोर्ट में डाली थी और उत्तराखंड हाईकोर्ट में भी आप देख रहे हैं, यानी उत्तराखंड नैनीताल में वहां पर उच्च न्यायालय में एक ये याचिका पड़ी जिस पर सुनवाई के आधार पर विभाग उनको ये नियुक्ति दे रहा है। बाकी सभी जो नियम शर्तें हैं नौकरी करने की वो सब आप देख ही रहे हैं और जो बातें निकल के आ रही हैं परीक्षा अवधि की तो वो दो साल रहती है। दो साल में अगर इनकी सेवाएं अच्छी रहीं तो फिर आगे का इनका मेन वाला प्रोसेस फिर शुरू हो जाएगा। अगर अच्छी नहीं रही सेवाएं तो फिर से परीक्षा अवधि को और बढ़ाया भी जा सकता है। तो कुल मिलाकर के ये बहन हमारी आंगनबाड़ी से सुपरवाइजर बनी है, इनको बहुत बहुत जो है धन्यवाद। साथ ही आप सब बहनों का अगर कोई विचार हो इस मामले में तो कमेंट में बता सकती हैं। वहीं सुमन देवी बहन है, जसपुर उत्तराखंड से आती हैं, जिन्होंने जानकारी से अवगत कराया। और बात करें अगर हम बिहार राज्य की, तो गुड्डी बहन है, सीतामढ़ी से आती हैं बिहार के, और जहां से उन्होंने एक ये मामला भेजा है, यूनियन का लेटर भी भेजा है कि बिहार राज्य आंगनबाड़ी संयुक्त संघर्ष समिति की तरफ से तेरह नवंबर को यूनियन ने एक लेटर निकाला है, उसको भी दिखाएंगे। उससे पहले के मैसेज पर आते हैं। ये मैसेज है नीतू कुमारी बहन का, प्रखंड अध्यक्ष हैं सोनबरसा सीतामढ़ी से। साथ ही आपको बता दें, यहां पर लिखा गया सोनबरसा प्रखंड के सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका बहनें और सेवक भाइयों ध्यान दें, बिहार सरकार हम लोग के द्वारा जो रवैया अपनाई है किसी भी कारण से यह शोभनीय नहीं है। और बिहार सरकार के पदाधिकारी सीडीपीओ को, एलएसओ, डीपीओ हो, उनको सारे के सारे अभी बेरोजगार हो चुके हैं। क्योंकि आप देख लीजिए, मैं अभी मैसेज डाला हूं, भागलपुर जिले में, जमुई जिले में, खगड़िया जिले में, लखीसराय जिले में, लगभग लगभग बिहार में सात आठ जिलों में सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका बहनों को चयन मुक्त कर दिया गया है। लगभग बिहार में अभी तक पैंतीस जो है यहाँ पर जो है देखने को मिल रही है, पैंतीस हजार उन्होंने लिख दिया है, जबकि हो सकता है कि पैंतीस सौ वहां पर वो किए गए या फिर पैंतीस हजार भी हो सकते हैं। साथ ही इसके ऊपर आंगनबाड़ी सेविका सहायिका को चयन जो है रद्द किया गया इस, और इसीलिए जो है धन्यवाद को पात्र हैं बिहार सरकार और बिहार सरकार के पदाधिकारीगण। अब सेविका सहायिका क्या बेरोजगार होंगी? क्योंकि छह हज़ार तीन हज़ार कमाने वाले लोग, हम लोग कमाने के लिए वह बकरी पाल करके भी छह हज़ार तीन हज़ार कमा सकते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा समस्या उत्पन्न हो गया है कि डीपीओ जिसको महीने में बीस लाख रुपया कमाई होता है और सीडीपीओ जिसको महीने में दस लाख रुपया कमाई होता है, महिला पर्यवेक्षिका का जो महीनों में जो है यहाँ पर चालीस हज़ार कमाई था, मित्रों आज डर उनको सता रहा है। इसके लिए चाहे जैसे अन्य जिला के डीपीओ, सीडीपीओ, महिला पर्यवेक्षक का डाटा ऑपरेटर सारे के सारे बेरोजगार हो गए, उनको कोई पूछने वाला नहीं। देखो ऐसा कुछ नहीं है, ये बस यूनियन अपना सोचे कि वो बेरोजगार हो गए, वो बेरोजगार नहीं हुए, उनकी सेवाएं सबकी बहाल हो जाएंगी। ये हम सब भली भांति समझते हैं कि वो कोर्ट जाएंगे, इधर उधर अपना कुछ ना कुछ इंतजाम बना लेंगे, जो इतनी मोटी सैलरी पाता है वो बना लेगा। लेकिन यहाँ पर जो आंकड़े दर्शाए गए बीस लाख दस लाख, ऑल इंडिया इसकी भी पुष्टि नहीं करता, लीगल ये सैलरी नहीं है। और बाकी लीगल में कौन क्या कर रहा है, किसकी कितनी क्या आमदनी है, उसके जब साक्ष्य नहीं है तो उस पर बात करना भी बेकार है। खैर हम यही कहना चाहेंगे कि दिक्कत बहनों को ही है जिनकी सेवाएं समाप्त हुई हैं, ध्यान देना, वो अगर बहाल होती हैं तो अच्छी बात है, वरना ऐसे हजारों बहनों की अब जो है नौकरियां अगर चली गई, सेवा समाप्ति हो गई, तो उनके सामने बहुत जो है दिक्कतें आएंगी। हर आंगनबाड़ी बहन जो नौकरी कर रही थी वो बकरी ही नहीं पाल लेंगी कि बकरी पाल लेंगी, भेड़ पाल लेंगी तो उनका गुजारा हो जाएगा और छः हज़ार जो विभाग दे रहा है उतनी की इनकम हो जाएगी। इनकम तो उससे ज़्यादा की हो जाएगी अगर वो ये काम करेंगी, बकरी पाल लेंगी, लेकिन क्या हर कोई बकरी ही पाल लेगा? सब आंगनबाड़ी बकरी ही पाल लेंगी? तो ये कहीं के तर्क ठीक नहीं लगते हैं। बाकी आप लोग जैसा समझें, अपनी भी प्रतिक्रियाएं देने के लिए आप स्वतंत्र हैं, आपकी बातों को रखने के लिए ये हमारा जो यहाँ पर फर्ज है। भुखमरी की स्थिति उत्पन्न हो गई है इन समस्याओं से, उनके सामने कोई भुखमरी नहीं आएगी डीपीओ इन लोगों के सामने, सुपरवाइजर के सामने। मैं फिर कह रहा हूं वो सब बहाल हो जाएंगे, वो विभाग के एक बड़े पद पर हिस्सा है वो विभाग के, और चीज़ों को चलाना है। नए सिरे से गवर्नमेंट इतना भर्ती करेगी नहीं और वो उनको तो रखेंगे, हम लोगों में पचास ऑप्शन उनको मिल जाएंगे। खैर जो भी हो, हम लोगों की भी सेवा समाप्तियां यूं ही नहीं हो जाएंगी। यूनियन चाहे, आप सब बहनें चाहें तो अपने लिए इस मामले में निदेशालय स्तर से वो करें और न्यायालय में भी इस संबंधित याचिका डाल सकती हैं कि ऐसा ऐसा है, हम अपने हक के लिए मैदान में हैं, और फला फला चीज़ों को भी लगाओ कि विभाग के साथ तब तब वार्ता हुई थी, जो लिखित में समझौते हुए उनको लागू नहीं किया गया, जिस आधार पर हम मैदान में आए। जो भी है वो स्थितियों को लगाओ, मानदेय के संबंध में लगाओ, पाँच पाँच महीने हो चुके थे, मानदेय नहीं आया, इन समस्याओं को लेकर हम मैदान में थे। विभाग ने समस्याएं पूरी जो है करने के बजाय उल्टे दमनात्मक तरीके से रवैया अपनाया। तो आप अपना पक्ष रख सकते हैं। साथ ही यहां पर लिखा गया, इन समस्याओं से बचने के लिए सीतामढ़ी जिले के प्रोग्राम पदाधिकारी, सभी बाल विकास परियोजना पदाधिकारी और सुपरवाइजर, इन सभी का डाटा ऑपरेटर, जिला अधिकारी संयुक्त जो है षड्यंत्र मिली भगवत से अपना पैसा उगाही करने के नियत से मात्र यहां पर संघर्ष करने वाले नेतृत्व संगठन जिला अध्यक्ष सचिव को चयन मुक्त कर दिया गया ताकि इन लोगों को आवाज को दबा दें। हम लोग आंगनबाड़ी केंद्र को खुलवाएं और बड़े पैमाने पर पैसों को उगाही करें, इसलिए हम लोगों को डरने की जरूरत नहीं है, घबराने की जरूरत नहीं है। जोर जुलुम के टक्कर में यही सब अपना सब लिखा गया। जो भी है, मैं यही कहना चाहूंगा, हाथ पर हाथ रख करके ना बैठे। बड़ी तादाद में सेवा समाप्तियां हुई हैं तो उसको लेकर के जो लीगल चीज़ें हैं यूनियन उसको पहले फॉलो करे और बहनों को उनका रोजगार, उनकी नौकरी उनको वापस दिलाए। अन्यथा अगर इतनी इतनी बड़ी तादाद में धरनों में जाने के चक्कर में बहनें सेवा समाप्त हो जाएंगी और वो वापस नहीं आएंगी तो भविष्य में कोई भी मैदान में कार्यकर्ता नहीं दिखेंगी। ये इस बात का भी हर कोई ध्यान रखे। तो इसका असर पूरे जो है देश पर पड़ेगा, हर एक स्टेट में पड़ेगा कार्यकर्ताओं के प्रदर्शन करने पर, क्योंकि कोई नहीं चाहेंगी बहनें कि उनका रोजगार छीने। ये देखो कड़वा सत्य है, क्योंकि आज बेरोजगारी के दौर में हजार, दो हजार, चार हजार के लिए भी लोग लाइनें लगा करके खड़े हैं नौकरी पाने के नाम पर कि आज नहीं तो कल होगा, कुछ ना कुछ होगा। तो ये चीजें हैं। खैर बाकी आप लोग अपनी प्रतिक्रिया दे सकते हैं। मेरा जो समझाने का एक, वो कहते हैं ना कि एक समझाने का एक तरीका समझ लो, या यूं कहें कि आपसी एक भाई की सलाह समझ लो, तो वो है जो मैंने आपको जो कड़वा सत्य है वो मैंने समझाया है। बिहार राज्य आंगनबाड़ी संयुक्त संघर्ष समिति से निदेशक जी को एक लेटर भी देखो तेरह नवंबर को भेजा गया। ऐसा नहीं है कि यूनियन प्रयास नहीं कर रहा, यूनियन ने लेटर भी देखिएगा ये निदेशालय को भेजा है, लेकिन कहना वही है कि निदेशालय वाले तो जल्दी कुछ करेंगे नहीं, अगर नहीं करते हैं तो आप लोग कोर्ट का भी जो है रास्ता चुन सकते हैं, कोर्ट में याचिका डालें और वो चीज़ों के आधार पर सुनवाई लें, अच्छा वकील करें, वो चीज़ों को भी कर सकते हैं। साथ ही आंगनबाड़ी मैंने जो हड़ताल सेविका सहायिका को चयन मुक्ति का भय दिखाकर हड़ताल तोड़वाने की साजिश पर रोक लगाने के संबंध में यूनियन ने ये सब पूरा अपना लिखा है। तो यहाँ पर वही चीज़ें लिखी गई हैं।
जो कि अभी आपको सब बताया गया था। बताया गया व्यापक गोलबंदी जो है और अप्रत्याशित भीड़ को देखते हुए प्रशासन ने भले ही बल प्रयोग किया, लेकिन आंदोलनकारियों द्वारा किसी भी तरह का हिंसात्मक अथवा गैर लोकतांत्रिक कदम नहीं उठाया गया। बिल्कुल ये बात सत्य है। वीडियोग्राफी भी की गई है वहां पर दोनों तरफ से, अगर तो उस पर भी ध्यान दिया जाए, कोर्ट में मैटर जाएंगे तो सब आराम से चीज़ें हो जाएंगी। पहले निदेशालय से ही हो जाए तो अच्छी बात, फिर बाकी अपना नीतीश सरकार से आप उनसे कहिए, मुख्यमंत्री से कहिए, इधर उधर आप जो है तेजस्वी से कहिए, तो इन चीज़ों पर ध्यान दें और मामले जो है यहाँ पर सॉल्व होंगे, क्योंकि ये बहुत बड़े लेवल पर सेवा समाप्तियां विभाग ने की है, एक बड़ी कार्रवाई, एक डर दिखाते हुए, लेकिन कमियां विभाग की रही। मानदेय समय पर ना देना, वार्ता की चीज़ों चीज़ों को उनको लागू ना करना, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो कहीं ना कहीं जो है बदलाव की आवश्यकता है। साथ ही इसमें लिखा गया सेविका सहायिका से संबंधित आवाज़ दोनों सदनों के सदस्यों के द्वारा मजबूती से उठाई गई और सरकार भी विचार करने पर सहमत हुई है। इस तरह से चीज़ों को भी यहाँ पर लिखा गया है। तो सरकार से भी मेन चीज़ है, मेन आप मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री उनसे भी संपर्क में रहें और उनको समस्या बताएं इन चीज़ों को लेकर के। सेविका सहायिका को मजबूर होकर आंदोलन का रास्ता पकड़ना पड़ा, इसी तरह से ये सब चीज़ें यहाँ पर डाली गई और फूट डालने की चेष्टा जो है नहीं की जाए, यही सब चीज़ें यहाँ पर आई हैं। तो कुल मिलाकर वही मेरा कहना है कि बहनें तो सब कुछ कर लेंगी, लेकिन वहाँ पर नौकरियाँ अगर चली जाएंगी तो फिर दिक्कत होंगी। तो अभी ऐसा नहीं है कि वो वापस नहीं आएंगी, बहुत से जो है धरने के दौरान चीज़ें ऐसी वापस हुई हैं तो वापस होंगी, नौकरियां जो भी बहनों की गई हैं वो वापस आएंगी, लेकिन बड़ी तादाद में बहनें सेवा समाप्ति की गई हैं जो कि देखने को मिली। दिल्ली राज्य में 900 के करीब हुई थी, लेकिन उनसे भी कहीं गुना ज़्यादा जो है बिहार में ये चीज़ें देखने को मिली हैं। तो ये एक दमन का तरीका महिलाओं के ऊपर, कहने के लिए महिलाओं का सशक्तिकरण हो रहा है, लेकिन महिलाएं अपने ही हक की अगर आवाज़ उठाएं, अपने ही हक को अगर मांगें, तो फिर उनकी आवाज़ कुछ इस तरह से आज के टाइम पर दबाई जा रही है, जिसको लेकर के आप अपने विचारों को कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। धन्यवाद।